अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सदफ साजिद, मैं हूँ क्लिनिकल डाइटिशियन एंड न्यूट्रिशनिस्ट और मैंने एमफिल किया हुआ है कम्युनिटी हेल्थ एंड न्यूट्रिशन में और इस्लामाबाद में मेरा क्लिनिक है। आपकी स्क्रीन पर मेरे क्लिनिक का नंबर और कॉन्टैक्ट का एड्रेस वो शो हो रहा है। अगर आप अपनी न्यूट्रिशन के हवाले से, अपनी सेहत के हवाले से कोई डाइट प्लान लेना चाहते हैं, कोई गाइडलाइन लेना चाहते हैं, तो आप उस नंबर पे कांटेक्ट करके अपनी अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। सेवन वार्निंग साइंस जिससे पता चलता है कि आपकी बॉडी के अंदर चीनी की मिकदार ज़्यादा हो रही है। आजकल चीनी का इस्तेमाल ज़्यादा होने की वजह से मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स बहुत ज़्यादा हो रहे हैं और जिसमें नंबर वन पर diabetes है। प्री diabetes, ग्लूकोज इंटॉलरेंस या रेजिस्टेंस का होना क्यों ज़्यादा हो रहा है? क्योंकि हम चीनी का इस्तेमाल बेतहाशा कर रहे हैं। कई दफ़ा हम चीनी इस्तेमाल कर रहे होते हैं और हमें एहसास ही नहीं होता कि हम उसका इतना ज़्यादा इंटेक कर रहे होते हैं कि जब हम बैठकर सोचते हैं कि हमने कितने चम्मच चीनी ली तो वो कहीं दस, बारह या सोलह चम्मच तक पहुंच जाती है। हमारी बॉडी शो करती है, क्योंकि हमारी बॉडी जो है वो बहुत इंटेलिजेंट है। जब कोई भी फूड हम ले रहे हैं उस फूड का आहिस्ता आहिस्ता रिज़ल्ट हमारी बॉडी शो कर रही होती है और हम उसको एड्रेस नहीं कर रहे होते, हम उसको इग्नोर कर रहे होते हैं, अपनी लाइफस्टाइल को चेंज नहीं करना चाहते, तो आहिस्ता आहिस्ता कुछ सालों बाद किसी बहुत बड़ी बीमारी की आमद होती है और फिर जाकर हमें पता चलता है कि हम तो एक बहुत बड़े प्रॉब्लम्स में आ गए हैं। तो इसीलिए ओबेसिटी जैसे कि मोटापा, diabetes जैसे कि sugar या हाई ब्लड प्रेशर का इशू या किसी हार्ट का इशू जैसे कि किसी को दिल की अमराज होते हैं, तो ये सब प्रॉब्लम जो हैं वो एकदम से नहीं आते हैं। ये इनके पीछे सालों का प्रॉब्लम हमारा लाइफस्टाइल होता है, हमारे खाने की बैड ईटिंग हैबिट्स होती हैं कि हमने खाना है और बैठ जाना है। तो अभी हम बात करेंगे सबसे पहला साइन, अगर हम sugar ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं तो सबसे पहले तो आपको एक क्लियर साइन नज़र आता है जो दूसरों को भी बड़ी जल्दी नज़र आता है कि आपका वेट गेन होना शुरू हो जाता है। आप देखेंगे कि आप चीनी का इस्तेमाल किए जा रहे हैं, बैठ के ऑफिस में काम कर रहे हैं या आपका बैठने का काम ज़्यादा है, घरेलू ख़वातीन घरों के काम करती हैं और उनका चलने फिरने का बहुत ज़्यादा काम नहीं होता, तो क्या होगा, ये ना वो वॉक कर रहे हैं ना वो एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो ऐसी सूरत में क्या होगा कि आहिस्ता आहिस्ता वो अपना वेट बढ़ाना शुरू कर देते हैं और मसला तब आता है जब वो दस से बीस के जी एकदम से वेट ज़्यादा कर लेते हैं और वो सब इस वजह से होता है कि या तो हम सफ़ेद चीनी का इस्तेमाल चाय में कर रहे हैं या मीठा खा रहे हैं, बेकरी के बिस्किट खा रहे हैं या ब्रेड्स का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं या इसके अलावा फिरनी, डेजर्ट, इस तरह की चीज़ें, आइसक्रीम का इस्तेमाल बिला सोचे समझे किया जा रहा है। तो ये सब चीज़ें हमें वेट गेन या मोटापे की तरफ ले जाती हैं और आहिस्ता आहिस्ता यही मोटापा हमें sugar की अमराज या दूसरे अमराज की तरफ ले जाता है। दूसरे नंबर पे हम देखें, आपने देखा होगा कि जैसे ही हम खाना खाते हैं तो बजाय इसके कि एनर्जी मिले, अगर आपको खाना खाने के बाद सुस्ती होना शुरू हो जाए, कि आपका दिल करे कि यहीं पे ही लेट जाएं, यहीं पे ही सो जाएं, या हमें नींद आ रही है, हमारी बॉडी जो है किसी काम करने के काबिल नहीं है, तो इसका मतलब है कि आप चीनी का इस्तेमाल ज़्यादा कर रहे हैं या आपने उस खाने में चीनी का इस्तेमाल ज़्यादा किया है। चीनी सिर्फ सफ़ेद शक्कर या sugar नहीं है, ये आपके रोटी का ज़्यादा होना भी है, क्योंकि वही रोटी कार्बोहाइड्रेट जो है वो आपके जिस्म में जाके चीनी ही बनाएगी। तो इसीलिए वो फ़ौरन आपको खाने के बाद एक से दो रोटी अगर आपने खाना खाया है, उसके साथ सलाद का इस्तेमाल नहीं किया है और उसके बाद आपने कोई मीठा भी खा लिया है या मीठी चाय भी पी ली है, तो उसके बाद आपका उठ के काम करने का दिल नहीं करेगा, आपको सुस्ती महसूस होगी। तो ये एक वार्निंग साइन है कि बजाय वो खाना आपको एनर्जी दे, वो खाना आपको सुस्त कर देता है। थर्ड साइन ये है कि आपकी बॉडी में चेंज आना शुरू हो जाता है, आपकी स्किन में रिंकल्स पड़ना शुरू हो जाएंगे, आपकी स्किन की टाइटनिंग ख़राब हो जाएगी, आप बुढ़ापे की तरफ बहुत जल्दी चले जाते हैं। यानी कि फिजिकली तो अंदर से कमज़ोर हो ही रहे हैं, लेकिन ऊपर से जो एक महसूस हो रही है चीज़, उसमें बुढ़ापा आना शुरू हो जाएगा, क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता sugar जो है वो हमारे कोलेजन को रिड्यूस करना शुरू हो जाता है। कोलेजन एक ऐसी प्रोटीन है जो हमारी स्किन की इलास्टिसिटी को बरकरार रखती है और हमारी स्किन यंग नज़र आने में हेल्प करती है। तो वो चीज़ ख़त्म हो जाएगी और आप बहुत टाइम से पहले आप बूढ़े लगना शुरू हो जाएंगे। अब अगर हम चौथे नंबर पे बात करते हैं, ब्रेन फॉग ऐसे लोगों को बहुत ज़्यादा रहता है। ब्रेन फॉग, आप इतने कंफ्यूज होंगे, आपको समझ नहीं आएगी। खाना खाया फ़ौरन कहते हैं कि जी मेंटली भी मैं बहुत थका हुआ हूँ, फिजिकली तो आप थके हुए हैं, मेंटली भी आप अच्छा काम नहीं कोई कर पा रहे हैं, कुछ अच्छा सोच नहीं पा रहे हैं। तो ब्रेन फॉग होना ये भी एक इंडिकेशन है आप अपने खाने में sugar का इस्तेमाल ज़्यादा कर रहे हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा शुगरी ड्रिंक्स ले रहे हैं, खाने इस्तेमाल कर रहे हैं ऐसे जिसके अंदर चीनी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा है, तो आपके दांत और मसूड़ों के प्रॉब्लम सामने आ जाएंगे। टूथ डिके, दांतों का आहिस्ता आहिस्ता ख़राब हो जाना, ये बहुत कॉमन साइन है। Sugar जब ज़्यादा इस्तेमाल की जा रही होती है तो उसके अंदर आहिस्ता आहिस्ता ऐसे लोगों को ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आता है। और आखिरी पॉइंट ये है कि जैसे ही आप चीनी का इस्तेमाल आप बढ़ा देते हैं, जैसे मशरूबात इस्तेमाल कर रहे हैं या आप डेजर्ट बहुत ज़्यादा खा रहे हैं या एकदम से sugar की क्रेविंग हो रही है आपको, तो उसमें ये होता है कि आपका मूड स्विंग्स बहुत आना शुरू हो जाएंगे ऐसे लोगों में। इसीलिए आपने कभी देखा है कि diabetes के जो मरीज़ हैं, जब भूख लगने वाली होती है तो वो गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है, वो अपने भूख को कंट्रोल नहीं कर सकते, क्योंकि sugar एकदम से ज़्यादा होकर जब एकदम से ड्रॉप होती है आपकी sugar, तो आप अपनी सोच समझ को ख़त्म कर देते हैं, आपके एकदम से मूड स्विंग होते हैं, आपको चिड़चिड़ाहट, गुस्सा, एकदम से भूख का एहसास होगा तो आप हर एक से लड़ रहे होंगे। मूड स्विंग्स अगर आपको आ रहे हैं तो ये भी एक sugar का इंडिकेशन है। तो ये सात चीज़ें हैं जिनकी वजह से आपको अंदाज़ा होगा कि आपकी बॉडी के अंदर sugar का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा है। तो प्लीज़ इस चीज़ का ख्याल ज़रूर रखें कि आप अपने खानों में जो अपेरेंटली सफ़ेद sugar है, चाहे वो शक्कर है, चाहे वो मशरूबात की सूरत में है, चाहे वो आइसक्रीम या डिज़र्ट की सूरत में है, चाहे वो मिठाइयाँ हैं, चाहे वो आपका किसी भी किस्म के बेकरी के बिस्किट हैं, निमको है, चिप्स हैं, ये सब आपकी बॉडी के लिए सही नहीं है और ये sugar ही बना रहे हैं। तो उसकी बजाय कोशिश करें कि घर का सादा खाना खाएं, प्यास के लिए पानी का इस्तेमाल करें और खाने के बाद चाय का इस्तेमाल नहीं करें। और चाय अगर आपने पीनी भी है तो कोशिश करें कि उसके अंदर चीनी कम से कम इस्तेमाल करें। बहुत शुक्रिया।